Hello everyone, welcome to Coachify. आज के सेशन में हम लोग स्पेशल 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले, जो कि होने वाले हैं आपके Computer Knowledge इस टॉपिक के ऊपर। सेशन को शुरू करने से पहले मैं आपको नए साल के ढेर सारी बधाइयाँ देना चाहता हूँ। I wish you very happy new year 2022। आपको इस साल आपके जो भी सारे टारगेट्स है, गोल्स है, आप इसको अचीव करने के लिए आपको प्रिपेयर करना होगा, ठीक है। आज के सेशन में जो आपका GETCO 2022 का Vidyut Sahayak Junior Engineer का एग्जामिनेशन है, उसके लिए Computer Knowledge के क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। आपको पता ही होगा गाइस, 10% आपको Computer Knowledge पूछा जाता है। That means 10 mark की अगर आपको लीप मिल जाती है तो काफ़ी अच्छे तरीके से आप स्कोर कर सकते हो और काफ़ी आसानी हो जाएगी कि आपको इस एग्जामिनेशन को क्लियर कर सको। Computer Knowledge में आपको 10 ऑन 10 लेना भी काफ़ी बड़ी बात नहीं है। इसलिए मैं आपको बता दूं, एक सेशन है हमारा कंप्यूटर अवेयरनेस का मैराथन, 3 आवर का सेशन है, ठीक है। यूट्यूब के ऊपर काफ़ी फेमस है सेशन गाइस, उसकी भी आपको लिंक मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। वो काफ़ी सारे स्टूडेंट ने हमें उसकी डिमांड की थी, उसका ई बुक भी अवेलेबल है और काफ़ी सारे काफ़ी सारे स्टूडेंट ने उसको अभी तक देख चुके हैं। अगर आपने उसको नहीं देखा हो तो प्लीज़ अगर आप टाइम होगा आपके पास तो उसको जाके देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Computer Knowledge के कुछ टेन, थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में इंपॉर्टेंट डेटा जो है वो मोस्ट एक्सपेक्टेड हमें लग रहा है, वो मैं आपको साथ आज के सेशन में क्वेश्चंस को डिस्कस करता हूँ। साथ साथ आपको जनरल नॉलेज के लिए जो ई बुक हमारे एप्लीकेशन के ऊपर अवेलेबल है वो भी आपको जाके परचेस करनी होगी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें भी हमने static GK, history, polity, geography, general science, art and culture and sports से रिलेटेड स्टैटिक जीके का एक कंबाइंड जो टॉपिक है ये हमने अपलोड करके रखा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको जाके देखिएगा ज़रूर। काफ़ी आपको ये 100 रुपीज़ का है, फ्लैट 40 आप कूपन लगा दे तो 60 रुपीज़ में आपको ये अवेलेबल मिल जाएगा हमारे एप्लीकेशन के ऊपर। इसकी 1 ईयर की वैलिडिटी भी है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। साथ साथ आपको बता दूं कि 15 रुपीज़ का एक जो हमने, अ, कंप्यूटर अवेयरनेस का एक मैराथन सेशन लिया था, उसका एक सिंगल ई बुक भी बनाया था, काफ़ी सारे स्टूडेंट ने इस पर ले भी लिया। और अगर आपने इसको ई बुक भी नहीं परचेस किया तो भी आपका चलेगा, बट आपको कंप्यूटर अवेयरनेस के 2 सेशन जाके देखने होंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, ठीक है। तो अभी हम लोग हमारे सेशन के ओर बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा सबसे पहला क्वेश्चन। इस सेशन में आपको थोड़ा क्विकली समझाने वाला हूँ, 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी तक हमने काफ़ी सारे सेशंस को कंप्यूटर अवेयरनेस में डिस्कस कर लिया। अगर आपको उसकी लिंक चाहिए होगी तो वो भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा, ठीक है। कुछ कारणवश हम लोग सेशंस को डिले कर, आ, इतने दिनों में कुछ डिले हो चुके ये रिसेंट वीक में, तो उसके लिए मैं काफ़ी, उसके लिए मैं आपको तहे दिल से मैं माफ़ी मांगता हूँ, ठीक है। बट अभी हम लोग हमारे सेशंस को रेगुलर करें, रेगुलर करेंगे, उसके आप चिंता मत करिएगा, ठीक है। देखते हैं हमारा सबसे पहला question, which of the following is not a modifier key. इसमें से कौन सी की मॉडिफायर की नहीं है बोला गया। शिफ्ट है, अल्ट है, कैप्स लॉक, फंक्शन की है और कंट्रोल है, ठीक है। तो इसमें से आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए कि मॉडिफायर की कौन सी कौन सी होती है। मॉडिफायर कीज होती है हमारे पास में, शिफ्ट होती है, उसमें अल्टर होती है, कंट्रोल होती है और हमारी फंक्शन की होती है। बट कैप्स लॉक ये जो होती है हमारी टॉगल कीज होती है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। अगर आपको ऐसा पूछा गया कि फंक्शन कीज कौन सी होती है, एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व, ठीक है। टॉगल कीज कौन सी कौन सी होती है, कैप्स लॉक होती है और नम लॉक होती है, ठीक है। नम लॉक्स पे आपका जो नम पैड है वो ऑपरेटिंग ऑपरेटेड रहता है, ठीक है। मॉडिफायर की कौन सी कौन सी है, अल्फा न्यूमेरिक कीज कौन सी कौन सी है, ये आपको ध्यान में रखनी होगी, ठीक है। I hope मैं कंसिडर करके ऐसा चलता हूँ कि आपने वो 3 आवर्स वाला मैराथन देख लिया होगा, उसमें काफ़ी डिटेल में हमने सारी चीज़ें डिस्कस कर दी थी, ठीक है। अभी देखिएगा ऐसा क्वेश्चन अगर आपका है तो आता है आपका कि मॉडिफायर की कौन सी नहीं है, तो वो कैप्स लॉक नहीं है जो कि एक हमारी टॉगल की है, ठीक है। देखते हैं अभी हमारा next question, नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले मैं यहाँ पे एक स्लाइड डाल के रखी थी कीबोर्ड लेआउट पे, आप इसमें जाके देखिएगा इसमें कैरेक्टर की कौन सी होती है, मॉडिफायर की कौन सी होती है, सिस्टम एंड जीयूआई की कौन सी होती है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, आपको फुल फॉर्म्स भी ध्यान में रखने होते हैं, एब्रीवेशन जो रहते हैं, ठीक है, वो भी आपको इंपॉर्टेंट रहते हैं गाइस, ठीक है। मैं आपको एक चीज़ ऐसा नहीं कर रहा हूँ, देखिए सिक्सटी क्वेश्चन आपके टेक्निकल के हैं, उसमें आप अराउंड फिफ्टी क्वेश्चन करेक्ट करके आते हो, ठीक है, प्लस टेन क्वेश्चन आपके जीके के, उसमें काफ़ी वास्ट रहता है, ठीक है, उसमें से भी आप six to seven question accurate mark करके आएगा। बट मैं आपको ये चीज़ चाहता हूँ कि आप टेन ऑन टेन कंप्यूटर में से मार्क करके आओ, ठीक है, तो इसलिए मैं आपके सामने ये क्वेश्चन को डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। या आप एक बार कीबोर्ड लेआउट देख के लीजिएगा, कितने कीज़ होते हैं, कौन से कौन सा फंक्शन रहता है उसका, ये आप इसमें से समझ सकते हो। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है two, which of the following is the world's first single chip microprocessor. इसमें से कौन सा फर्स्ट सिंगल चिप, एक ही चिप के ऊपर बनाया गया माइक्रो प्रोसेसर है, तो वो है हमारा इंटेल 4004। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए क्या होता है, ये कब बनाया था, 1971 में। किसने बनाया था, टेड हॉफ, ठीक है, टेड हॉफ ने इसको इन्वेंट किया था, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये हमारा वर्ल्ड का first single chip micro processor है, इसका नाम है इंटेल 4004। काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस, ऐसे क्वेश्चंस काफ़ी कबार पूछे जाते हैं, ठीक है। Next question is question number है three, what is the full form of S L S I. S L S I का फुल फॉर्म क्या होता है, वो होता है सुपर लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, ठीक है। अब देखिए होता क्या है, S S I, M S I, L S I, V L S I, S L S I and U L S I. अब इसमें कितने ट्रांजिस्टर रहते हैं ये इस टेक्नोलॉजी में आप पढ़ के चाहिए, पढ़ के एक बार जरूर जाइएगा। स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन में कितने रहते हैं, up to ten transistor. M S I में कितने दस से लेके हंड्रेड ट्रांजिस्टर रहते हैं, फिर एल एस I में हंड्रेड से लेके वन थाउजेंड ट्रांजिस्टर, इस तरीके से so on and so forth, ये आप एक बार पढ़ के जाइएगा। अब एस एल एस I का फुल फॉर्म क्या होता है, सुपर लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, ठीक है, इंपॉर्टेंट है गाइस, ध्यान में रखिएगा। जो टेबल है वो भी आपको स्किप नहीं करना है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हमारा the BIOS is the abbreviation of. देखिए बायोस का एब्रीवेशन क्या है, ठीक है, बायोस का होता है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। जो आपके कंप्यूटर में आपके पेरिफेरल्स लगे रहते हैं, कनेक्टेड रहते हैं, उसके जो फंक्शनिंग रहती है, बेसिक फंक्शनिंग रहती है, वो हमारा बायोस कंट्रोल करता है। बायोस में भी हमारे पास दो तरीके का टाइप आता है, यू ई एफ आई करके आता है नया, जिसका फुल फॉर्म होता है यूनिफाइड एक्सटेंसिबल फर्मवेयर इंटरफेस, ये नया है। और लेगेसी बायोस आपने ये पुराने कंप्यूटर में देखा होगा, ये कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है। लेकिन जो हमारा यू एफ आई बायोस रहता है ये कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है, काफ़ी एडवांस और काफ़ी इंटरेक्टिव ये लगता है, ठीक है। दो तरीके के बायस अभी चल रहे हैं, तो आपको फुल फॉर्म आपको ध्यान में रखना होगा एब्रीवेशन में, जिसका फुल फॉर्म होता है basic input output system, correct. Next question is question number five, number of pins present in a VGA cable. अब देखिए वीजीए केबल तो पूछ लिया आपके, तो उसमें पिन्स के पिन्स भी पूछे जा सकते हैं। अब आपको काफ़ी कबार जनरली क्या होता है कि एब्रीवेशन के फॉर्म में पूछा जा सकता है कि वीजीए केबल क्या है, वीजीए केबल का फुल फॉर्म क्या है, तो होता है वीडियो ग्राफिक्स अरे। और इसमें कितने पिन्स रहते हैं, उसमें हमारे पास में फिफ्टीन पिन्स रहते हैं, ध्यान में रख सकते हैं, इतने आप इसमें आप काउंट कर सकते हो। और ये वीजीए केबल किसके लिए यूज़ किया जाता है, हमारे सीपीयू से हम लोग जो मॉनिटर रहता है उसमें आउटपुट लेने के लिए, ठीक है, उसको इलेक्ट्रिकल कनेक्शन प्रोवाइड करने के लिए ये हमारा वीजीए केबल रहता है, ये हमारा एक वीडियो केबल रहता है, ठीक है, जिसके माध्यम से हम लोग हमारा जो प्रोसेसिंग हो रहा है, जो भी हमें मॉनिटर के ऊपर आउटपुट लेना है, उसके थ्रू हम लोग कनेक्ट करते हैं। ये एक वीजीए केबल ही नहीं, हमारे पास में एचडीएमआई केबल भी आता है और एक डिस्प्ले पोर्ट केबल भी आता है। दो तीन तरीके के केबल्स रहते हैं, कनेक्शन रहते हैं, ठीक है। तो वीजीए में कितने पिन्स रहते हैं? फिफ्टीन। एचडीएमआई का भी फुल फॉर्म ध्यान में रख के चलेगा। Next question is question number six, the speed of laser printer is measured in. Laser printer की स्पीड जो है किसमें मेजर की जाती है? वो हमारा dots per minute, sorry pages per minute में हम लोग मेजर करते हैं। लेजर प्रिंटर आपने देखा होगा काफ़ी इकोनॉमिकल रहता है, काफ़ी सस्ता भी रहता है, बट इसकी इनिशियल कॉस्ट हाई रहती है। होता क्या है, ये जो लेजर प्रिंटर है, ठीक है, ये नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के अंदर आता है। अब इसमें जो स्पीड है इसकी, ठीक है, स्पीड मतलब ये कितने पेजेस जो है एक मिनट के अंदर प्रिंट कर सकता है, इसी से हम लोग इसकी स्पीड को डिफाइन कर सकते हैं। तो जो स्पीड रहती है लेज़र प्रिंटर की वो हम लोग पेजेस पर मिनट के अंदर गिनते हैं, ठीक है, उसको हम लोग कंसिडर करते हैं। करेक्ट, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो most of the time repeatedly पूछे जाते हैं इस गेटको के लिए, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि ये क्वेश्चंस को आप अच्छी तरीके से गो थ्रू करके चलिए चलेगा, ठीक है। और जैसे आपका एग्जामिनेशन होता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप जो रिव्यू सेशंस रहेगा हमारा उसमें आप मुझे बताइएगा कि कौन से कौन से क्वेश्चंस आपको देखने को मिले, ठीक है। Next question is which of the following is not a unit of measurement of a computer storage, ठीक है, इसमें से कौन सा एक यूनिट नहीं है कंप्यूटर स्टोरेज को मेजर करने का, तो वो है हमारा एक्स बी, ठीक है। देखिए जनरली बिट होता है, ठीक है, बिट में हमारे पास जीरो या वन, निबल में हमारे पास में चार, एक निबल अगर अगर आपको पूछा गया तो इसमें कितने बिट्स रहते हैं, वो हमारे चार बिट रहते हैं। अगर आपको बाइट पूछा गया तो उसमें कितने बिट्स रह गए, उसमें आठ आठ बिट रह गए, ठीक है। अब देखिए बाइट को हम लोग एक ऑक्टेट भी करके कहते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। एक के के बी मतलब कितना हो जाएगा, वन किलो बाइट मतलब कितना हो जाएगा, one zero two four byte. उसी तरीके से वन मेगा बाइट मतलब कितना हो जाएगा, one zero two four kilo byte. अब यहाँ तक तो गीगाबाइट, मेगाबाइट, गीगाबाइट, टेराबाइट तक तो आपको इजीली आ जाता है, लेकिन टेराबाइट के बाद क्या होता है, पेटाबाइट आता है। दैट मीन्स एक पेटाबाइट मतलब कितना होता है, वन पेटाबाइट मतलब कितना होता है कि आपको one zero two four T B. Generally हम लोग थाउजेंड ही कंसिडर करते हैं, बट ये वन जीरो टू फोर होता है टू बी स्पेसिफिक। उसके बाद में एक्साबाइट, एक्साबाइट आता है, एक्साबाइट मतलब कितना है, one zero two four petabyte. Zettabyte में कितना आता है, one zero two four exabyte. And yottabyte ये सबसे हाईएस्ट हमारे पास कंप्यूटर स्टोरेज अवेलेबल है, तो ये आता है हमारा वन जीरो टू फोर जेटाबाइट। तो ये एक्स बी जो है it is not a type of measurement of a computer storage, ठीक है। टेबल को एक बार पॉज करके पढ़िएगा, मैं आपको सेशन को क्विक क्विकली पढ़ा रहा हूँ, लेकिन आप सेशन को पॉज करके एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा क्योंकि आपके पास टाइम काफ़ी कम है। Next question is question number eight, EPROM stands for. EPROM का फुल फॉर्म क्या होता है, ये होता है electrically erasable programmable read only memory. Electrically erasable programmable read only memory guys, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ई प्रोम जो है एक स्पेशल टाइप की प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी रहती है जो हम लोग इरेज कर सकते हैं अगर हम लोग इसके ऊपर इलेक्ट्रिकल चार्ज प्रोवाइड करते हैं तो, ठीक है। और एक non volatile type of memory है, सेकेंडरी मेमोरी। और देखिए नॉन वोलाटाइल और वोलाटाइल का एक जो डिफरेंस है मैंने काफ़ी अच्छी तरीके से समझा दिया मेमोरी स्ट्रक्चर के अंदर।
मैंने आपको बताया था कि वोलाटाइल मतलब क्या होता है कि जो उड़ जाता है, ठीक है, और नॉन वोलाटाइल जात में जो नहीं उड़ता। That means अगर आपने सिस्टम को ऑफ भी कर दिया तो भी इसके अंदर का जो डेटा है वो एज इट इज़ रहता है। ध्यान से पड़ेगा, नॉन वोलाटाइल मतलब जो उड़ जाता है, जो उड़ नहीं जाता, ठीक है, और जो वोलाटाइल है that means जो उड़ जाता है क्विकली। अगर हमने सिस्टम को ऑफ कर दिया तो उसके अंदर का जो भी डेटा रहता है वो रिटेन नहीं रहता, वो एज इट इज़ वो क्लियर आउट हो जाता है नेक्स्ट टाइम जब भी आप कंप्यूटर ऑन करते हो। और नॉन वोलाटाइल that means जैसे कि हमारा ऑप्टिकल ड्राइव हो गया, आप कोई भी सीडी में सॉन्ग्स को इंसर्ट राइट करके रखते हो तो उसमें आप जब भी हम लोग नेक्स्ट टाइम इसको प्ले करते हैं तो एज इट इज़ रहता है। दैट मीन्स वो सिस्टम मेमोरी कौन सी है, वो नॉन वोलाटाइल है, वो इरेज नहीं होती अगर हम लोग सिस्टम को ऑफ भी कर देते हैं। अगर हम लोग सिस्टम को ऑन करते हैं फिर से तो फिर भी हमारा सिस्टम में जो डेटा है एज इट इज़ रहता है, बट वोलाटाइल में ऐसा नहीं रहता है। रैम जो है, कैशे मेमोरी जो है वो केबीज़ में रहती है। ये जनरली टाइप है हमारे वोलाटाइल मेमोरी के। एक बार पॉज करके इसको अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number nine, an optical input device that interprets pencil mark on the paper media is. एक ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस जो है वो इंटरप्रेट करता है pencil mark on the paper media is, it is a O M R, that means optical mark reader हम लोग उसको कहते हैं गाइस, ठीक है। ये बात आपको ध्यान में रखना होगा। ओ एम आर शीट को रीड करने के लिए हम लोग ओ एम आर रीडर को इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। ये जो डॉट्स हम लोग यहाँ पे मार्क करते हैं वो ऑप्टिकल मार्क रीडर के थ्रू ही डिटेक्ट किए जाते हैं, ठीक है। इसलिए आपको बताया जाता है कि अगर आप लोग पर्टिकुलरली मार्क करते हो सर्कल को इस तरीके से या फिर क्रॉस करके मत मार्क करिएगा, ठीक है। अगर आपको ओ एम आर को पर्टिकुलरली सिलेक्ट कर रहे हैं आंसर को तो आपको कंप्लीटली फिल करते रहना पड़ता है, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो the next question is question number ten, in order to connect network card और a graphics card one should use. अगर हमें नेटवर्क कार्ड या फिर ग्राफिक्स कार्ड को कनेक्ट करना है तो we we should use PCI port, ठीक है। PCI port, peripheral component interconnect express, ये इसका फुल फॉर्म है। फुल फॉर्म मैं हर एक स्लाइड में मेंशन करके रखा हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और पूछा ही जाता है, ठीक है। आपको एक मदरबोर्ड का लेआउट कुछ इस तरीके से यहाँ पे देखने को मिलता है, करेक्ट। और इसके बाद में ये साटा का जो है, इसका मुझे आप फुल फॉर्म जो है एब्रीवेशन मुझे कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप बताइएगा, ठीक है, अगर आपको आता है तो। साटा का, एच डी एम आई का, ठीक है, पी सी आई का तो हमने डिस्कस कर लिया। यू एस बी का काफ़ी सिंपल और कॉमन है, यूनिवर्सल सीरियल बस, ठीक है। I don't think कि वो पूछा जाएगा, बट आप ध्यान में रखिएगा universal serial bus. Next question is question number eleven, which language was used to program second generation computer. Second generation के कंप्यूटर में कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज़ की जाती है, वो थी असेंबली लैंग्वेज गाइस, ठीक है। ये बात ध्यान में रखिएगा। फर्स्ट जनरेशन में हम लोग वैक्यूम ट्यूब यूज़ किया करते थे, उसका ईयर ध्यान रखना होगा। सेकंड जनरेशन में लोग ट्रांजिस्टर पे शिफ्ट हुए। थर्ड जनरेशन में हम लोग आईसीज पे, इंटीग्रेटेड सर्किट्स में हम लोग मूव ऑन किए। फोर्थ जनरेशन में हमारे पास में V L S I micro processor, V L S I और यू एल एस आई का मैंने आपको बताया था कि कितने ट्रांजिस्टर्स रहते हैं। और फिफ्थ जनरेशन जो अभी हमारा करंट है, जिसमें हम लोग U L S I micro processor based system को इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। तो जो हमारा लैंग्वेज यूज़ किया जाता है सेकंड जनरेशन कंप्यूटर के लिए ट्रांजिस्टर बेस्ड में, उसमें हम लोग असेंबली लैंग्वेज का इस्तेमाल करते थे, ठीक है। जस्ट फॉर योर सैम्पल ये थे vacuum tubes.
नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। I P V six ये एक हमारा एडवांस वर्जन है I P V address का। इसमें मतलब क्या होता है कि इंटरनेट प्रोटोकॉल जो रहता है, ठीक है, ये इसका कुछ साइज़ रहता है, ठीक है, तो वो साइज़ आपको पूछा जा सकता है, आप डिटेल में मत जाइएगा। बट I P V four का जो एड्रेस का साइज़ रहता है वो रहता है हमारा thirty two bit, but I P V six का अगर आपको पूछा गया तो वो रहता है हमारा वन ट्वेंटी एट बिट, ठीक है। एक बार आप ये दो जो इंपॉर्टेंट ये पैरामीटर्स है अच्छी तरीके से ध्यान में रखिएगा, और ये कब आए थे ये भी ध्यान में रख सकते हो। ये बाकी अगर आपने चीज़ें स्किप भी कर दिया तो भी चलेगा, ठीक है। Next question is question number है thirteen. A dash is a device that connects dissimilar network. एक ऐसा कौन सा डिवाइस है, एक गेटवे जो है दो डिसिमिलर नेटवर्क्स को कनेक्ट करने का काम करता है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। रिपीटर का काम क्या होता है, राउटर का काम क्या होता है, और स्विच का काम क्या होता है, ये एक बार पॉज करके पढ़िएगा गाइस, मैं रिपीटेडली आपको चीज़ें नहीं पढ़ के बताऊंगा, बट ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। I think ten out of ten आपको स्कोर करने के लिए काफ़ी अच्छी तरीके से पहले प्रिपरेशन मैंने आज जो आपको सेशंस पहले ही बताए थे नॉन टेक्निकल के सेशंस में कि जो आपको कंप्यूटर अवेयरनेस का जो हमारा मैराथन है उसको अच्छी तरीके से पढ़ के रखना है। तो अगर आपने उसको पढ़ लिया होगा मैं ऐसे आशा करता हूँ, अगर आपने नहीं भी पढ़ा होगा तो जो मैं आपको स्लाइड जब भी बता रहा हूँ उसको अच्छी तरीके से एक बार गो थ्रू करके जाइएगा, ठीक है। The next question is question number fourteen, which of the following is the latest version of Bluetooth. Bluetooth का सबसे लेटेस्ट वर्जन कौन सा है, वो है हमारा 5.2 गीगाहर्ट्ज़ वाला वर्जन, ठीक है। ब्लूटूथ 1 से लेके 1.2, 2 से लेके 2.1, 3, 4 से लेके 4.2 एंड 5 से लेके 5.2 कब से कब तक आया, ये मैंने चार्ट के माध्यम से बताया था। अगर आपको ऐसा टेक्नोलॉजिकल बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया तो ये आपको पूछा जा सकता है। तो the next question is question number है 15। तो the basic function of dash server is to assign IP addresses to the various devices and host. देखिए कोई भी हमारा एक मोबाइल फ़ोन रहो या फिर हमारा कंप्यूटर रहो, ये इसको इंटरनेट से जुड़ना है तो ये हमें क्या होता है कि हम लोग हमारा एक पर्टिकुलर एड्रेस होता है जिसको हम लोग कहते हैं आईपी एड्रेस, इसको हम लोग कहते हैं इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस। हर एक सिस्टम का उसका आईपी एड्रेस रहता है, इसको असाइन करने का काम करता है डीएचसीपी। देखिए, और डीएचसीपी का फुल फॉर्म क्या होता है, डायनामिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल। ये पूछा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हर एक डीएचसीपी क्या करता है, आईपी एड्रेस को असाइन करते हैं हमारे वेरियस डिवाइसेस एंड होस्ट को, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखते हैं अभी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 16, द कम्युनिकेशन बिटवीन। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी कबार पूछा भी गया है। The communication between walkie talkies involves which of the following type of transmission. इसमें से जो वॉकी टॉकी के बीच में कम्युनिकेशन होता है वो कौन सा टाइप ऑफ ट्रांसमिशन रहता है, उसको हम लोग कहते हैं हाफ डुप्लेक्स का। देखिए वॉकी टॉकी क्या होता है, आपने देखा हो कुछ इस तरीके से, इसमें क्या होता है, पुश बटन होता है, करेक्ट। एक पर्सन अगर बात कर रहा है, ठीक है, तो दूसरा पर्सन को रिसीव ही कर सकता है, लेकिन अगर दूसरे पर्सन को बात करना होगा तो फर्स्ट पर्सन को बात करना, ये पुश बटन को छोड़ना रहता है। That means जो कम्युनिकेशन हो रहा है वो सिंगल वे में ही हो रहा है, ठीक है, बाय डायरेक्शनल नहीं हो रहा है। नेक्स्ट स्लाइड में आपको समझ में आएगा, ठीक है, देख सकते हो। सिंप्लेक्स में क्या होता है, रेडियो ब्रॉडकास्टिंग। रेडियो आप सुनते हो तो आप सिर्फ वन टाइम दैट मीन्स जो सेंडर रहता है, ठीक है, जो एंटेना रहता है आपको सिग्नल भेजता है और आप सिर्फ सुन सकते हो, आपको ट्रांसमिट नहीं कर सकते। ये हो गया हमारा सिंप्लेक्स। उसके बाद में होता है टेलीविजन भी उसके अंदर रहता है, इसके एग्जाम्पल पूछे जाते हैं, ये ध्यान में रखिएगा। I will highlight this. Okay, half duplex में क्या होता है, जैसे वॉकी टॉकी हो गया, हम लोग बात कर सकते हैं लेकिन एक ही टाइम पे, ये तो हमारा बाई डायरेक्शनल है लेकिन एक ही डिवाइस एट ए टाइम ही बात कर सकता है। लेकिन डुप्लेक्स में क्या होता है, दोनों भी, जैसे टेलीफोन में हम लोग कन्वर्सेशन करते हैं वो एट ए टाइम हम लोग दोनों भी बात कर सकते हैं। तो ये होता है हमारा फुल डुप्लेक्स के अंदर। तो ये ट्रांसमिशन मोड्स आते हैं, इसमें इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिए। अगर वॉकी टॉकी पूछा गया तो हाफ डुप्लेक्स आता है, सिंपल डुप्लेक्स में हमारा रेडियो एंड टेलीविजन आता है, और डुप्लेक्स में हमारा telephonic communication, whether it's a mobile as well, correct. देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 17। The current, the colour of recently visited links are dash. जो कलर रहते हैं हमारे रिसेंटली हम लोग लिंक्स को विजिट करते हैं वो हमारा पर्पल कलर का हो जाता है गाइस, ठीक है। आपने देखा होगा कोई भी आप गूगल को विजिट करते हो तो ये जो फर्स्ट लिंक्स आपको देख रहे होगे ये आपने इसको विजिट नहीं किया। जैसे आपको कोई साइट विजिट करके रखते हो तो ये पर्पल कलर का हो जाता है। आप कोई भी आपके फ़ोन में भी गूगल को डिफरेंट डिफरेंट एक सर्च करके देखिएगा, एक साइट को क्लिक करके वापस आइएगा तो आपको ये पर्पल कलर का हुआ हुआ देखने को मिलेगा, ठीक है। देखते हैं हमारे ये क्वेश्चन पूछा गया इसलिए मैंने आपको मेंशन किया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन इज हमारे ईमेल एड्रेस का फॉर्मेट इसमें से करेक्ट कौन सा है मैं पूछा गया। तो होता है मेरा पहले, सबसे पहले तो हम लोग नाम लिखते हैं, ये जो यूज़र एड्रेस रहता है पर्टिकुलर नाम, उसके बाद में एट द रेट कौन आपको उसको होस्ट कर रहे हैं डॉट कॉम, इस तरीके से रहता है। तो दैट मीन्स आपने अगर आपने नाम लिखा X Y Z at the rate Gmail dot com, कुछ इस तरीके से हमारा ईमेल एड्रेस का करेक्ट फॉर्मेट रहता है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। Next question is question number 19, which protocol does ping use. Ping that means क्या होता है, एक नोड है यहाँ पे और एक दूसरा नोड यहाँ पे, इसके बीच में कम्युनिकेशन है। तो कम्युनिकेशन अगर सक्सेसफुल है या नहीं इसको टेस्ट करने के लिए पिंग कमांड का यूज़ किया जाता है। पिंग क्या होता है, हम लोग पिंग भेजते हैं, ये हमारा आ, हमें रिसीव होता है फिर से उसकी कमांड, ठीक है। दैट मीन्स हमारा कम्युनिकेशन जो हो रहा है वो प्रॉपर तरीके से हो रहा है, इसको चेक करने के लिए हम लोग इसको यूज़ करते हैं। बट इसमें जो प्रोटोकॉल यूज़ किया जाता है, जो रूल्स यूज़ किए जाते हैं वो रहता है हमारे आई सी एम पी। उसका फुल फॉर्म क्या होता है, इंटरनेट कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल, ठीक है। ये फुल फॉर्म आप ध्यान में रख लीजिएगा। हालांकि इतना डिटेल में नहीं पूछा जाएगा, बट हम लोग एक वर्स्ट सिचुएशन के लिए ये क्वेश्चंस को प्रिपेयर कर रहे होंगे, ठीक है। हालांकि आई गेस आपको बेसिक सी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे कंप्यूटर के गेटको के एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। Then the next question is question number 20. Dash is the protocol designed to handle real time traffic on internet. ठीक है, रियल टाइम ट्रैफिक को हैंडल करने के लिए कौन सी प्रोटोकॉल का इस्तेमाल किया जाता है, वो रहता है हमारा आरटीपी, ठीक है, RTP real time transport protocol इसको हम लोग कहते हैं, ठीक है। जिसके साथ आपको यूडीपी, टीसीपी, एफटीपी का क्या फंक्शन रहता है ये आपको पढ़ के जाना होगा। मैं पढ़ के नहीं बता रहा हूँ बट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको पॉज करके पढ़िएगा। हालांकि हमने काफ़ी पहले ही डिस्कस कर चुके हैं।
तो the next question is question number है 21। अब देखिए इंटरनेट में काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट एरर आते हैं, तो जो जनरली एरर आता है 400, एरर 400, जैसे आपने गूगल पे देखा होगा कि 400 लिख के आता है, तो डिफरेंट डिफरेंट एरर्स आते हैं 400, 401। तो जो 400 एरर आता है वो उसको हम लोग कहते हैं बैड रिक्वेस्ट, ठीक है। आप एक बार प्लीज़, ये सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ही वैसे। 400 क्या होता है, बैड रिक्वेस्ट, 401 ऑथराइज होता है, 403 फॉरबिडन, 404 not found. इस तरीके से आपको ये की पॉइंट्स को ध्यान में रखना होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। डिफरेंट डिफरेंट जो एरर आते हैं ब्राउजिंग करते वक्त, तो ये कौन सा उसका सिग्निफिकेंस क्या है, ये आपको क्वेश्चन के माध्यम से पूछा जा सकता है, ठीक है। देखते हैं अभी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 22। TCP/IP का फुल फॉर्म क्या होता है? उसका फुल फॉर्म होता है transmission control protocol and internet protocol. IP का तो मैंने बता ही दिया था, पर ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल का काफ़ी कबार पूछा जाता है, ठीक है। तो the next question is question number है 23। Dash is use to align text in a centre in a Word document. Word document में सेंटर में अलाइन करने के लिए हम लोग कौन सी शॉर्टकट की का यूज का इस्तेमाल करते हैं? कंट्रोल प्लस ई। ये टेबल के माध्यम से आप पढ़िएगा। लेफ्ट अलाइन करना है तो control plus L, centre that means E, right that means R, and justify करना है that is justify मतलब टेक्स्ट सारे वन लाइन में एक प्रॉपर वे में अरेंज हो गए तो हो जाएगा कंट्रोल प्लस जी। ये ध्यान में रखिएगा। देखते हैं अभी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, विंडोज़ एक्सपी जो है ये कब रिलीज़ किया गया था? ये किया गया था 24 अगस्त 2001 को, ठीक है। ये ऐसा क्वेश्चन काफ़ी कबार IBPS ने पूछा भी है, अब ये गेटको में भी पूछा जाएगा। ये काफ़ी ऐसे फ्रीक्वेंसी हम लोग प्रोबेबिलिटी नहीं कह सकते, लेकिन ये काफ़ी पॉपुलर सा क्वेश्चन है, काफ़ी कबार पूछा जाता है एग्जामिनेशन में, ठीक है। अगर आपको घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा गया है तो ये ऐसा क्वेश्चन काफ़ी कबार आता है। जैसे कि हो गया कि विंडोज़ 7 का जो सर्विस है वो कब बंद हुआ था, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है गाइस, पढ़ लीजिएगा। नहीं अगर आपको आता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, मैं आपको आंसर कर दूंगा। Next question is question number 25, which extension is used for video file. Video file के लिए कौन सा एक्सटेंशन यूज करते हैं? डॉट एमपेग, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। या डॉट भूल में मत भूलेगा, एमपेग, ठीक है। डॉट एमपेग जो है हमारा एक्सटेंशन यूज किया जाता है वीडियो फाइल के लिए। उसी के साथ जो डिफरेंट एक्सटेंशन है उसकी मीनिंग क्या होता है, जैसे dot A P K that means Android package file है आपके एप्लीकेशन एंड्रॉइड मोबाइल के लिए यूज़ किया जाता है। डॉट टी एक्स टी क्या है, डॉट एक्स एल आर क्या है, डॉट पी पी टी क्या है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के लिए। ये एक बार अच्छी तरीके से टेबल पढ़ के जाइएगा, ठीक है। कुछ कुछ dot E X C, dot com, M P three, dot A V I, dot bin, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट चार्ट में भी हमने ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन करके रखी है, जैसे डॉट पी डी एफ हो गया, ठीक है, डॉट एम पी फोर क्या है और डॉट बी एम पी ये भी पूछा जाता है, आई एस ओ भी पूछा जाता है guys, S Y S, P S D, P N G and ये आई सी ओ ये भी पूछा जाता है। आप अच्छी तरीके से पढ़ के जाइएगा। Next question is question number 26। Generally credit card have a N F C function enable to make payment contactless. N F C का फुल फॉर्म क्या होता है? आपने देखा होगा कि क्रेडिट कार्ड को आप टैप करके ही पेमेंट कर सकते हो, तो उसका फुल फॉर्म होता है नियर फील्ड कम्युनिकेशन। कुछ इस तरीके से अगर आपको एरो देखने को मिलते हैं तो that means आप ये समझ में जाइएगा ये एन एफ सी चिप होती है। तो काफ़ी सारे हम लोग मिस इंटरप्रेट करते हैं इसको, वाईफाई वाईफाई करके हम लोग कहते हैं वाईफाई वाला क्रेडिट कार्ड, ऐसा नहीं होता है, ठीक है।
ये चीज़ पता होनी चाहिए कि इसमें एनएफसी का एक कॉइल लगा रहता है छोटा सा, ठीक है। ये होता है एनएफसी, नियर फील्ड कम्युनिकेशन। अगर आपको ऐसे ये कुछ एरर्स ऐसे देखने को मिल रहा है, अगर आपके क्रेडिट कार्ड के या फिर डेबिट कार्ड के ऊपर है तो आप समझ जाइएगा कि इसमें एनएफसी चिप है। जो हमारा पेमेंट हो रहा है वो हमारा एनएफसी चिप के बेस्ड हो रहा है, ना कि वाईफाई के बेस्ड, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो the next question is question number 27. In a laser printer, printing is achieved by deflecting laser beam onto the dash surface of a drum. Laser printer के अंदर हम लोग क्या करते हैं, फोटो जो लेजर बीम है उसको फोटो सेंसिटिव सरफेस पे प्रिंट करते हैं, इसके कारण हमारे पास प्रिंटिंग होती है, ठीक है। कुछ इस तरीके से उसका वर्किंग होता है, एक बार ध्यान में रखिएगा। तो the next question is question number है 28. A language grammar is determined by, ठीक है, लैंग्वेज का ग्रामर उसके सिंटेक्स के द्वारा डिटरमाइन किया जाता है, ये आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। लैंग्वेज ओरिएंटेड ये क्वेश्चन है। तो the next question is speed of laser printer is measured in pages per minute. I guess ये हमारा क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, बट ये कुछ तरीके से इसका जो वर्किंग है कुछ इस तरीके से वर्क होता है, ठीक है। इसमें हमारे पास में जो, और इसके साथ आपको जो टेबल मैंने बताया था इम्पैक्ट प्रिंटर और नॉन इम्पैक्ट, उसमें कौन सा इम्पैक्ट प्रिंटर है और कौन सा इम्पैक्ट प्रिंटर नहीं है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। आपको ऐसे ऑप्शन दिए जा सकते हैं कि which are the following is not a impact printer या फिर one of the impact printer, तो आपको उसके भी पॉसिबिलिटीज लेके चलनी होगी। देखते हैं अभी हमारा last question of our session and important question है, match the following devices with the function they perform और यूज। देखिए मैंने आपको बताया था O C R, O M R, B C R and M I C R, ठीक है। होता क्या है कि जो ओ सी आर होता है वो यूज़ किया जाता है जो हम लोग टाइप करते हैं। अगर हमने कुछ अपने फोटो देख लिया, यहाँ पे आपने लिखा होगा कि A B C D E, तो इसको पढ़ने के लिए जो ऑप्टिकल कैरेक्टर को रीड करते हैं ये है हमारी ओ सी आर टेक्नोलॉजी, ठीक है। इसको हम लोग कहते हैं it's it is use for recognition technology for printed and type text. देखिए हो गया ओ ओ एम आर मैंने आपको बताया था एक ऑप्टिकल स्कैनर है जो कि हमारा जो हमारे पास डॉट्स रहते हैं या फिर हम लोग जो चेक बॉक्सेस रहते हैं उसको हम लोग पढ़ने के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो ओ एम आर शीट का ऑप्शन फोर आ जाएगा और इसका ऑप्शन थ्री करेक्ट। B C R that means क्या होता है, बी सी आर का फ्लो होता है, इसको हम लोग कहते हैं optical scanner that can read a bar code scanner, ठीक है। बार कोड स्कैनर इसको हम लोग कहते हैं। आपने देखा होगा कुछ थिक डेंस ऐसे लाइन्स रहते हैं, ठीक है, बार कोड अपने मॉल्स में वगैरह देखा होगा, इसको रीड करने के लिए बी सी आर का इस्तेमाल किया जाता है। और M I C R magnetic ink character recognition, आपके जो चेक्स रहते हैं, ठीक है, बैंक्स के, उसको मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर को रीड करने के लिए, उसको वेरीफाई करने के लिए M I C R code code वहाँ पे रहता है, उसको devices M I C R reader भी हम लोग उसको कहते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान है, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा option two, use to identify the text written in by magnetic magnetic ink के द्वारा जो टेक्स्ट लिखा जाता है उसको डिटेक्ट करने का काम M I C R machine करते हैं। इसका फुल फॉर्म भी इंपॉर्टेंट है, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर या फिर रिकग्निशन उसको, उसको कहते हैं। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो ये थे गाइस कुछ सुपर थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके गेटको के एग्जामिनेशन के लिए। I wish you very all the best for your exam guys. जो भी आपने प्रिपेयर किया होगा अच्छी तरीके से इसको रिवाइज करके चाहिएगा। जैसे भी आपको क्वेश्चंस याद आते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप मेंशन कर सकते हो कोई भी, या फिर Telegram कर सकते हो, या फिर Instagram पे भी हमें मैसेज कर सकते हो, या फिर अगर हमें अब आपको टेलीफोनिक कॉन्टैक्ट करना होगा तो वो भी मैं आपको कॉन्टैक्ट नंबर आपको प्रोवाइड कर दूंगा। आशा करता हूँ आपको आज का सेशन समझ में आएगा। इस सेशन को आपके दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। जो भी रिसेंट सेशन है आपके गेटको के नॉन टेक्निकल के लिए वो उसको आप क्लिक करके देख सकते हैं। जो ई बुक मैंने आपको मेंशन किया उसकी भी एप्लीकेशन के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देता हूँ, उसे आप जाके देख सकते हो। कोई भी दिक्कत आती है तो हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप कमेंट करके बताइएगा। So guys, thanks for watching this session, have a nice day.